अगर हमारे डारेक्टर और प्रोड्यूशर होते या मेरे पिता फिल्मों में हीरो होते तो मैं सुपरिश्टार का बिश्टार होता यहां कला की बात नहीं मौके की बात है बहुत सारे दोस्तों की इस पे क्रियार प्रिटिक्री आई हैं कुछ एक फॉन पे भी आई हैं जो कुछ खास थे और दिल्ली यूनिवर्स्टी के जो मेरे प्रोफेसर मित्र हैं उन्होंने फॉन करके मुझसे कहा कि आपकी इस टिपड़ी में बहुत कुछ है मगर सब आपने बताया नहीं एक अच्छा सा वीडियो बना के बताएंगे तो यूवाओं का और जो हमारे बच्चे हैं उनका लाब होगा दरसल जो यह सेंटेंस है इसमें बहुत ज़्यादा बात छपी हुई है एक सेंटेंस में बात समझ में आती नहीं है यह बात सही है क्योंकि मैंने सिर्फ सारा मिला के एक सेंटेंस जी डाला था दरसल पैसा दे के तमासा देखने का भारती है जो धंदा है वो मैं काफी पहले बंद कर चुका हूँ यानि मैं अपनी जेब से पैसा भी दे के आओं और वहाँ जो लोग हैं उनका नाचना, गाना, खेलना, कूदना, उचलना उनका जुट, उनका सच, उनका विश्वास, उनका अद्विश्वास, उनका धंदा, उनका धर्मका अंधाबन जू भी कुछ है मैं वहाँ से अपने दिमाग में कच्रे में ले के आऊं सिवाए इसके कि मुझे वहाँ दो डाई घंटे AC की हवा मिलती है और कुछ नहीं मिलता इतने सस्ते में मुझे AC की हवा किसी 5-star होटर में मिल सकती है फ्री में क्योंकि फिल्में जब मुझे समझ में आएं कि भारतिये फिल्में बिसीकली कर क्या रही है तो मैंने फिल्में देखना सनीमा हौल में बंद कर दिया कोई सो में से तीन चार फिल्में ऐसी होती है जो देखने लायक होती है तो जब देर सवेर कभी मुझे वीडियो में या कहीं मिल जाती है तो मैं उनको फिरी में देख लेता हूँ पैसा मैं तब भी खशनी करता कोई व्यक्ति अगर मेरा फिरी में टिकेट लेके मुझे फिल्म दिखाने के लिए ले जाना भी चाहे तब भी मैं अपना समय उसमें जाया नहीं करता खत खराब नहीं करता क्योंकि भारतिये फिल्में सिवाए दिमाग खराब के और पैसे खराब के कुछ नहीं देती कुछ एक फिल्में चुनी हुई आती है जिनका पता चल जाता है जो देर सवेर देखी जा सकती है जिनकी चर्चा मिल जाती है भारतिये फिल्मों में होता क्या है दरसल फिल्में किसी देश में किसी देश के विकास के लियें बनती है यानि जो उस देश के डायक्टर और प्रोडूशर हैं वो फिल्में इस हिसाब से बनाते हैं कि उनका देश पूरी दुनिया में ज़्यादा तरक्की करे और देश आगे बढ़े मगर भारतिये जो सिनिमा हैं जो भारतिये फिल्मे हैं उसमें अधिकतर जो प्रोडूशर हैं जो डायक्टर हैं वो फिल्में इस हिसाब से बनाते हैं कि हमारी फिल्मों में देखने वाले लोग ज़्यादा आएं देश का विकास हो या ना हो उससे उन्हें कोई ले ले लेना देना नहीं है इसलिए जो घटनाएं खराब घटनाएं जो मन को दूसित करने वाली घटनाएं भारत के इंदर चलती रहती हैं वो उनीके टॉपिक और उनीके सब्यक्ट लेके उसको और बढ़ाते हैं इसको आप ऐसे समझे जैसे सराव एक बहुत बड़ी बुराई है सराव एक जहर है इसको सरकार भी पलाती है इसको जगे जगे लोग इसको बनाते हैं इसको ब्यापार करते हैं हमारी परिवारों में लोग इसको पीपी के मरते हैं कोई पढ़ाई छोड़ देता है किसी का घर बिख जाता है किसी का सरीरस्ताल में ही खतम हो जाता है और फिर भी इसको लगातर बनाया जाता है बिज़ा जाता है और सनीमा होल के अंदर इसको बहुत अच्छी तरह से ग्लेमराइज करके चमक दमक के साथ में, इस्टाइल के साथ में, गलास के साथ में, गानों के साथ में, कबाली के साथ में, रस के साथ में, शायरी के साथ में, शायरना अंदाज में और बहुत महिमा मंडित करके इसको पेस किया जाता है एक बार भी ऐसी फिलिम नहीं बनती जो ये कहे कि सराब मेरी फिलिम में नहीं आएगी मैं सराब के विरुद हूँ, सराब जहर है जो लोग सराब का कारोवार करते हैं या सराब का प्रचार करते हैं या सराब का पैसा खाते हैं या सराब का बिनिस करते हैं वो देश दरोई हैं क्योंकि देश के बच्चे को सराप लाते हैं और सराप को जहर बोलते हैं तो देश के बच्चे को जहर पलाते हैं ये भारतिय सनिमा का आइना है दुनिया की हम बात नहीं करते हैं क्योंकि दुनिया के लोग समझदार हैं उन्हें किस देश में क्या बेचना है वो बेचना है और अपना पैसा कमा रहे हैं भारत के लोग कुछ ही लोग हैं जो पूरे भारत का नहीं सोचते सिर्फ अपना सोचते हैं दरसल सिनीमा जो भारतिय है उसमें जो कला है जो टेलेंट है उसकी कहीं भी आवशक्त नहीं है उसकी कहीं भी जरूरत नहीं है इसका अंदाज़ा आप इस बास से लगा सकते हैं कि अगर आप भारतिय सनिमा में कहीं कुछ काम करते हैं तो आपके पुत्र या पुत्री का वहाँ पर इस्थान पक्ता है रिजर वेशन पक्का है आरक्षन पक्का है आपका पुत्र या पुत्री या आपका रिस्तदार ही आपकी जगे लेगा आप उसको प्रमोट करेंगे तीन फिल्में फ्लॉप जाएंगी किसी भी नए कलाकार की और चौती फिल्म में आपको आदत पढ़ जाएगी उससे देखने की फिर वो अच्छा लगने लगेगा ठीक ऐसे ही जैसे आपको कोई कराय का मकान नहीं उसमें जाएं तो आपको एक अपने तक वो मकान बड़ा ज क्योंकि पहले मकान की आदत है फिर उस मकान की धिद्रे आदत पढ़नी शुरू हो जाएगी और वो अच्छा लगना शुरू हो जाएगा बेसक वो कितना ही खराब सही ठीक ऐसे ही यहां जो चलता है उसमें जो व्यक्ति है उसी के बच्चे एलेंट से कोई लेना देना नह मतलब है कि भारत के सभी बच्चे सभी लोग जितने भी हैं वो अपनी कला का प्रदर्शन करें और उस कला की कोई डिगरी कोई नंबर ऐसा मिले कोई मेरिट बने और उस मेरिट में जो लोग उपर आएं उनको फिल्म में मौका मिले ऐसा नहीं होता आपका रिस्दार अगर अगर फैने सर है प्रदुशर है आपकर इस्दार अगर ही रो है कलाकार है नामी है ग्रामी है या आपकी कोई जुगालबाजी है तो आप फिल्म इंडिश्ट्री में किसी भी तरीक में सरसिके . अन्य था लेबर का, इस्पोर्ट बोय का, वार्ड बोय का, ये सब बोय का जितने भी होते हैं या जो पीछे कोरस में नाचते हैं या गाते हैं उनके लिए आपके पास जगे खुली हुई है वहाँ लेबर के रूप में आप जा सकते हैं कोई कोई बिला ऐसा होता है जो बहुत इस्टेगल करने के बाद में अपनी टेलेंट के माध्यम से या अपने जुगारबाजी के माध्यम से अपने पैर जमाने में कामयाब हो जाए उसको भी उधेरते रहते हैं, उखारते रहते हैं, पचारते रहते हैं, चलता रहता है तो वन्स वाद है, वहाँ जाती बाद भी बहुत जादा है जाती वाद कैसे है पिच्चरों के अंदर जितनी भी फिल्म आई है जो आ रही है जो आईगी देखेंगे आप उन्हें तो उनमें जो सक्ती साली करेक्टर है उनकी जातियां बताई जाती है उनकी जातियों के नाम बताई जाते है मगर जो पिटने वाले हैं जन्ता का करेक्टर है जो आम आदमी है उनकी जातियां नहीं बताय जाती है अगर आप एक पक्ष की जाती बता रहे हैं और उसको महिमा मड़ित कर रहे हैं और उसको बारवार बारवार लोगों को याद दला रहे हैं ये जाती ऐसी होती है इसका ये काम होता है ये जाती ऐसी जिनको महिमा मनड़त कर रहे हैं और लोगों के दमाग में डाल रहे हैं कि इन जातियों का तो काम ही ऐसा है यानि कि लोग उसको पिच्चर देखे ही अखेप्ट कर लें अपने मन में रख लें कि अगर यह जाती का यह तो इसका अधिकार ऐसा है यह हमने पिच्चर में भी देखा है पिच्चर में भी होता है तो आप क्या कर रहे हैं जाती बात को मजबूत कर रहे हैं तो भारतिये फिल्में जाती बात को बहुत ज़्यादा मजबूत करती है इसके अलावा धरम के मामले में आप किसी भी धरम की जो मानत है उसका पूरा इस्तमाल करते हैं लोगों के इमोशनल करने ने तो भारतिये फिल्में धरम का बड़ा शारा लेती है कहीं भी वो जब भी स्क्रिप्ट उनकी कमजोर होती है कहानी कमजोर पड़ती है उसमें धरम आ जाता है बिना इस शोध के बिना इस बात के कि इससे देश की तरक्की होगी या नहीं होगी एक उसमें ऐसा होता है तो भारतिये फिल्मों में हिंसा खूब होती है भारतिये फिल्मों में नाश गाना जो राग वाली चीज़ें वो बहुत होती है सिगरेटें, मिगरेटें, सराब बीडी, खूब इस्टाइल से सरव होती है, पलाई जाती है, खूब सारे उसमें बलातकार दिखाय जाते है, खूब उसमें अत्याचार दिखाय जाता है, खूब उसमें अमीरी गरी भी दिखाय जाती है, खूब उसमें मार्पिट दिखाय ज कि IRF जाता देस की समस्याओं क्या हैं, कोई फिलिम ऐसे नहीं आती जो देस की समस्याओं पे बात करती हो ये फिलिम नहीं दिखा जाती के देस हमारा गुलाम किसने बनाया Azadhyi की पिछ ने तो भूत बनी हैमर गुलामी के महानायको-की एक भी पिछ नहीं ए इविन उनकी कोई स्क्रिप्ट भी नहीं है, कोई किताब भी नहीं है, कोई शोध भी नहीं है, कि ताकि हमारा देश दुबारा से गुलाम न बले, उन गुलामी के महानायकों को तो ढूंड लो, जो जिन्होंने हमारे देश को आजा देश को गुलाम मनाया, ये पिचर नहीं आती, के असोग की ब्रद भारत के इतने छोटे-छोटे टुकड़े करने वाले वो कलाकार कौन थे, जिन्हों ने देश को छोटे-छोटे टुकड़ों में बाट दिया. वो ये फिले में नहीं आती, के देश हमारा दुनिया में आगे क्यों नहीं है? चाइना से आगे क्यों ने निकला या चाइना हम से आगे कैसे निकल गया या हम अमरिका से आगे क्यों नहीं आये या हम पहले अगर विस्व गुरू थे तो अभी हम विस्व चेले कैसे बन गए यानि विस्व चेले बनने की कोई तस्वीर वो दिखाते नहीं है वो नहीं दिखाते कि व्यक्ति अगर वेशन करेगा, सराब पिएगा या बिडिशेट पिएगा तो अस्पतालों के अंदर उसकी कैसी सरसर के मौत होती है इसके वारे में पिचलें नहीं आती वो नहीं दिखाते कि भारत में सिक्षा का इस्तर कितना खराब है और भारत अगर पड़ेगा नहीं तो पड़ेगा नहीं इस बात पे कोई पिचल नहीं आती कि भारत की लगातार सिक्षा पे इस्तिती खराब होती जा रही है विसमें कमजोर होती जा रही है यह जो universal topic है जो universal subject हैं जैसे भुक मरी का है कि भारत में इतने संसादन होते हुए इतनी नदियां इतना पानी इतनी बारिस और इतनी जमीन होते हुए भी हमारे यहाँ लोग भूके क्यों रहते हैं क्यों एक आदमी को थाली भरवर के खाना मिलता है और वो थाली भरवर के खाना कोड़े में फैक्टा है और एक आदमी को खाना नहीं मिलता इस बात पे पिच्चर नहीं आती इस बात पे पिच्चर नहीं बनती कि भारत की जो अर्थ विवस्ता है वो खराब कैसे हो गई कैसे ये भारत भिक्मंब की स्रेड़ी में आ गया कैसे ये दुनीया भर का कर्द़दार हो गया कैसे इसके रुपे की हलत खराब होगी इस पर पिचर नहीं आती दरसलिग्ष्छी जो सब्जेक्ट है भारत को आगे बढ़ाने वाले जो भारत को आगे ले जाने वाले जो विस्व गुरू बनाने वाले उन पे कोई भी डायक्टर प्रोडूसर भारत में पिच्री नहीं बनाता तो भारत से प्यार नहीं है बस तो यह ऐसा देजबक्ती का बना के गीत गाते रहें उससे के प्यार है प्यार है इनकी सोच का दाइरा कॉंटिनेंटल और इंटरनेसल है ही नहीं जब मैंने बाहर की पिचर देखनी सुरू की ही तो मैं ताज्जू में रह गया कि हमारी पिचरों का जो लेबल है और इनकी पिचरों का लेबल है टेक्नलोजी को छोड़ दिए क्योंकि टेक्नलोजी में तो कोई भी एडवांस हो सकता है कोई भी नहीं मगर जो स्क्रिप्ट है जो कहानी है जो बिसिकली कंटेंट वो देना चाहता है जो वो स्टोरी है जिससे वो एक औबजेक्ट पूरा करता है जिससे वो एक message देता है हमारे यहां तो कहते हैं बड़ी बुद्धिमान लोग हैं बड़ी बुद्धिता है और उनके आगे तो यहां कुछ नहीं है उनकी सोच continental है वो कैसे पिछले आती हैं कैसे science की बड़ी बड़ी चीज़ें develop होती हैं ऐसे बनती हैं ऐसे लोगों के लिए खास्तों से यूवाओं के लिए खास्तों से उनके game के उपर खास्तों से वो जो इजाद करते हैं जो पैदा करते हैं या जो उनमें चुछुड़ी बात होती हैं या जो उनके पढ़ाई के चुट-चुट सिस्टम होते हैं वो कितनी बारिकी से एक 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 बात को रखते हैं और अपनी बात को रखते हैं पूरी दुनिया पर राज करते हैं आज भी राज करते हैं जबकि वो उनकी कोई कलोनी है नहीं फिर भी वो लोगों के मन मस्तिक्स पर राज करते हैं भारत के अंदर ये खुबी नहीं आती भारत के अंदर क्या आता है औरतो के जगडे औरतो के गाने उनके तीज तोहार, संगार और उनके ब्रत इससे भारत आगे नहीं बढ़ने वाला है इससे भारत का कुछ नहीं होने वाला है तो कि औरत को तो आप और जादा और जादा और जादा करम कांडों में फसाते जा रहे हैं तो भारत की आधी सक्ती तो करम कांडों में ही रहेगी तो वो पढ़ेगी नहीं लिखेगी नहीं तो 30-30 ब्रती रखेगी, फिर वो क्या साइंस पढ़ेगी और क्या महत करेगी, तो आपने आद ही औरतों का तब लोगली मामना खराब कर दिया, यानि जो भारती पिचर हैं, वो औरतों को तो पूरी तरसे नकारती हैं, वो उनको उसी पराम पर एक चीजों में धकिलती हैं, जिससे भारत पीछे जा रहा है, आगे जाई नहीं रहा है, कहते हैं, दुनिया से कंधे से कंधा मिला के काम करना है, अरे कैसे कंधे से कंधा मिलाओगे, जब एक कंधा तो 150 स्पीट से दोड़ाएगा, और एक कंधा 10 की स्पीट से दोड़ाएगा, तो कैसे कंधे मिलेंगे वो कंजा तो पीछ रहेगा हमें से आप जो नौजवान है भारत के उनको काम पे लगाने की कोई ऐसी फिलिम या कोई ऐसी तरकीब नहीं बताते इससे भारत के यह नौजवान भारत है यह सारा काम पे लग जाए और सारा भारत आगे बढ़े इस विताज की इस तरक्डी की इस थीम की सोच की फिलमी नहीं आती भारत की तरक्डी से किसी को मतलब भी नहीं है कैसी तरक्डी है बस हमारा बॉक्स ओफिस पे धंदा अच्छा हो जाए चमक जाए, कुछ उसके रंग बरंगे पोश्टर लग जाए कुछ आदे कपड़ों के, बिना कपड़ों के कुछ पोश्टर आ जाएं, दो-चार सीन आ जाएं, एक आद गाना डंडे के आसपास कोई हिरोईन जुमता हुआ गाले, एक आद गाना कुछ ऐसा तलक भड़क का हो जिसमें छमिया छम्मो नाम का कुछ उसमें आ जाए, और कहा सनीमा हुल में जाके दो-डाए घंटे बरबात करना, दो-डाए घंटे आने जाने के चाप-पांच घंटे, मुझे बिल्कुल भी बरदास्त नहीं है, इसलिए में जाता नहीं सनीमा को देखने के लिए, सनीमा के अंदर कलाकार जितने भी हैं, कुछ कलाकारों को अगर छो दिल्डी करते हैं उनका नच् Dual Art में आता है, दो उनके देखने के धरसा होते नहीं, उनको लाएने जाता है क्यbonकि भारत कोई तरक्की की फिल्में सुरू से नहीं बन नहीं है, यहां चमतकार की फिल्में खोग चलती है और Science की फिल्में उनको नहीं बनाया जाता, क्योंकि जो प्रंपरागत पैसे आता है बटोड़ता है कुछ फेमलियां वहाँ पे खटी होगी है जैसा गहर उनी के घराने हैं उनी के घर हैं वही फिल्में बनाते हैं वही बेशते हैं नए आदमी की एंट्री बड़ी मुश्किल है हो जाए तो जारा हाँ जो जोड़के पड़ा रहेगा नहीं तो अपना दायाँ बायाँ माइस होगे कोई उल्टा सीधा काम कर लेता है इसलिए मैंने ये सेंटेंस कहा था कि अगर मेरे पिताजी हीरो होते या मेरा डायक्टर या मेरा प्रोडूसर महां होता तो मैं वहां स्टारों का बिस्टार यानि सुपर स्टारों का बिस्टार होता क्योंकि टैलेंट की महां आवशकता नहीं है वहां तो सिर्फ मौके की आवशकता है मौक अगर आपका है तो बागी काम जो टेक्निसिन हैं जो एडिटर हैं जो मेक अप मैन हैं, जो डायलब डिलीवरी हैं, जो साउंड की एडिटिंग करते हैं, बेसक आपकी आवाज कितनी खराब है, आपको गाना भी गवा देंगे वो, बागी सब तो करा ही देंगे, आप उसकी चिंता ना करें, तो उन्होंने जैसा डियो के हमारे मित्र प्रोफे लिए नाच रही हैं, नाच नाच के खूब आपको दिखा रही हैं, सब काम कर रही हैं, आपको असाने के लिए आपकी जेब का पैसा निकालने के लिए हैं, और ये बाजार है, यहाँ जब हम किसी का पिच्चर देखने जाते हैं, तो जेब से पैसा निकालने के उसको देत हैं उसका पूरा मज़ा लेते हैं पैसा दिया है नाश देखा है हमारा संबंद खतब हो गया पैसा दिया नाश देगा उसके बाद हमार लिया आपके दिल में कोई रेस्पेक्ट नहीं है ये ठीक ऐसे है जैसे साबन की टिक के पीसा दिया साबन के टिकिली रगड़ी है, पानी में धोई नाली में चलीगी बात खतम, ऐसा ही मैं है, कलाकार कोई भी हो, कैसा भी हो, हमें उससे कोई लेना दे रहा नहीं है, कोई लगाव नहीं है, क्यों हम फ्री में उससे लगाव रखेंगे, कि जब हमने उसको पैसा दिया है उसकी कला खईदने का उसकी कला को हमने देखने का पैसा दिया है तो फिर लगाप की आवशक्ता पड़ती नहीं है फिर मो माया की जरुद है नहीं धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकत हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंटरी कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो च इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं, उन बातों को हम सरल भासा में, आम भासा में आप तक पहुँचा देते हैं। धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना सभी देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है। धन्यवाद। संगं सरेणं गच्छाम। संगं सरनं गच्छाम। संगं सरेणं गच्छाम। संगं सरेणं गच्छाम। संगं सरेणं गच्छाम। बुखियम पिसन्यम सर्णम पिच्षानी तेटियम पिभु